ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। Vinesh Phogat और Bajrang Punia ने Congress ज्वाइन कर ली है, Congress में दोनों शामिल हो गए हैं। इस पर आपको बताएं, पूर्व डब्ल्यूएफआई अध्यक्ष और बीजेपी के नेता Brij Bhushan Sharan Singh ने बड़ा बयान दिया है। Brij Bhushan Sharan Singh ने आरोप लगाते हुए कहा है कि 18 जनवरी 2023 में जब जंतर मंतर पर धरना शुरू हुआ था तो मैंने पहले दिन कहा था कि ये खिलाड़ियों का आंदोलन नहीं है, इसके पीछे Congress की साजिश है। विशेषकर भूपेंद्र हुड्डा, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, आज ये बात सच साबित हुई है। पूरे आंदोलन में जो हमारे खिलाफ साजिश के तहत किया गया उसमें Congress शामिल थी, इसका नेतृत्व भूपेंद्र हुड्डा कर रहे थे। Brij Bhushan Sharan Singh ने यह भी आरोप लगाया कि Congress ने बेटियों का सहारा लेकर राजनीति की है।
ये Congress का निर्णय है, क्योंकि शुरू से Congress इस षड्यंत्र में शामिल थी। ये पूरी स्क्रिप्ट 18 जनवरी के पहले लिखी जा चुकी थी और जिसका ड्रामा का अंतिम क्लाइमैक्स कल निकल करके देश की जनता के सामने आया, उसका अंजाम अब Congress जाने, लेकिन हम जहाँ तक हमारी सोच है कि Congress भी एक दिन पछताएगी।
जिस तरीके से कल विनेश से कुछ मीडिया वालों ने पूछा कि आपके वेट में जो षड्यंत्र किया गया, क्या वेट आपका नहीं है, आपका कोई षड्यंत्र किया गया, क्या कैसे देखते हैं?
नहीं, कल मैं देख रहा था, मीडिया के लोगों ने ये पूछा था कि ओलंपिक में आपका जो बेट नहीं आया, क्या इसमें कोई षड्यंत्र है?
और वो टाल गई।
तो Vinesh Phogat इस सवाल को टाल गई। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि षड्यंत्र नहीं है और एक तरीके से चुप रह करके इशारा कर दिया उन्होंने कि इसकी स्क्रिप्ट उनके साथ कौन षड्यंत्र किया ये Congress लिखाएगी और वो आने समय, आने वाले समय में बोलेंगी कि हमारे साथ जो है वहाँ पर षड्यंत्र हुआ। ऐसा मुझे पूरा उम्मीद है, क्योंकि उन्होंने इनकार नहीं किया। अगर वो इनकार कर देती कि नहीं मेरा बेट नहीं आ पाया, क्योंकि ऐसा कई खिलाड़ियों के साथ हो चुका है, एक बार सुशील कुमार के साथ भी हो चुका है, हो जाता है, वजन कभी-कभी रुक जाता है, लेकिन उन्होंने इस षड्यंत्र की बात से इनकार नहीं किया, उन्होंने उसे संभाल करके रखा है। अब आने वाले समय में इस्तेमाल करेंगी। अब देखो उसमें मोदी जी का नाम लेती हैं कि हमारा लेती हैं, लेकिन करेंगी।
जिस तरीके से चुनाव में उनको टिकट मिला, कितना असर डाल पाएंगे इस बार चुनाव में लगता है आपको?
नहीं नहीं, उनके आने से Congress को बहुत फायदा होने वाला नहीं है। उनके आने से Congress को बहुत फायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि हरियाणा खेल के क्षेत्र में आगे है, खेल के नाम से जाना जाता है और इन्होंने खिलाड़ियों के साथ बहुत अन्याय किया है।
गलत ढंग से ट्रायल दे करके, गलत ढंग से बिना ट्रायल के ये खेले हैं। डेढ़ दो साल से कुश्ती की गतिविधि को इन्होंने बिल्कुल बंद करा रखा है, इन्होंने हाईजैक कर रखा है, कोई सांस नहीं ले सकता है और इससे वहाँ के खिलाड़ियों का बहुत नुकसान हुआ है और इससे Congress का कोई भला होने वाला नहीं है।
जिस तरीके से ना दो कैटेगरी में इनको वहाँ ओलंपिक में गई, कैसे देखते हैं एक खिलाड़ी दो कैटेगरी में जा।